स्वागत है दोस्तों आप सभी का संकल्प के YouTube channel Edu Sankalp पे। मैं कुणाल बांसल एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों mensuration सीरीज में आज अपना फोर्थ लेक्चर डिस्कस करेंगे। इस सीरीज में हमने तीन लेक्चर्स कवर किए जिसके अंदर हमने 2D figures के बारे में डिस्कस किया। पहले में हमने ट्रायंगल्स के बारे में, दूसरे में हमने सर्कल्स के बारे में और तीसरी वीडियो में हमने क्वाड्रिलेटरल्स, हेक्सागन और पॉलीगन्स के बारे में डिस्कस किया। और आज के लेक्चर में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे 3D figures, यानी कि आज हम डिस्कस करेंगे वॉल्यूम्स एंड surface area के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही आसान टॉपिक है। आज के लेक्चर में हम सारे फॉर्मूला कवर करेंगे, सारी फिगर्स को कवर करेंगे, 3D figures को, कि कैसे क्या क्या उसके फॉर्मूला है। और एक चीज मैं आपको सारे फॉर्मूला डिराइव करने सिखाऊंगा, ठीक है, कैटेगरी वाइज बना के, कि आप खुद मौके पे कैसे फॉर्मूला बना सकते हैं। आपको मुश्किल से 4 या 5 फार्मूला याद करने हैं और उसी के बेसिस पे आप पूरे के पूरे चैप्टर के फार्मूला खुद से डिराइव कर पाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें ताकि सारे फार्मूला आपको क्लियर हो सके। आइए दोस्तों शुरू करेंगे आज का अपना lecture volume and surface area. तो सबसे पहले हम मीनिंग बात करते हैं जी, volume क्या होती है, ठीक है जी। volume होती है किसी भी चीज की कैपेसिटी, ठीक है जी। अगर मान लीजिए आपके पास एक जग है, उस जग में आप कितना पानी भर सकते हो तो वो उसका volume माना जाता है, ठीक है जी। या फिर आपके पास कोई बलून है, उस बलून में आप कितनी हवा भर सकते हो वो उसका volume माना जाएगा, ठीक है। जिस रूम में आप बैठे हो उस रूम में आप कितनी हवा भर सकते हो वो उसका volume माना जाएगा। यानी कि किसी भी चीज़ की कैपेसिटी कितनी है किसी चीज़ को होल्ड करने की, ठीक है, <coughs> उसे बोला जाता है volume. अब दोस्तों जो volume है, volume का यूनिट आपको हमेशा याद रखना है, ये क्यूबिक यूनिट होता है, क्यूबिक यूनिट। जैसे कि आपको एरिया का यूनिट याद होगा, <coughs> एरिया का यूनिट स्क्वायर यूनिट था, जैसे metre square, centimetre square. Similarly जो volume का यूनिट है वो क्यूबिक यूनिट होता है, इस जैसे कि मीटर क्यूब, सेंटीमीटर क्यूब, इस तरह से, ठीक है जी, क्यूबिक यूनिट बोलते हैं। या फिर volume का जो डायरेक्ट यूनिट होता है वो होता है लीटर्स। volume का एक डायरेक्ट यूनिट होता है वो क्या होता है दोस्तों, लीटर्स, ठीक है जी। लीटर्स में भी हम volume को देखते हैं, ठीक है। अब दूसरी चीज होती है <coughs> दोस्तों जो हमने पढ़नी है, which is surface area. Volume में एक पार्ट है, दूसरा पार्ट हमारे लिए क्या है, surface area. अब सरफेस या का मतलब क्या है, जो भी हम 3D figure देख रहे हैं उसके सरफेस होते हैं, फेस होते हैं, सतह, ठीक है जी। तो उस सरफेस के एरिया, ठीक है जी, उसे बोला जाएगा surface area. तो इसे हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक होता है कर्व्ड surface area, जिसे हम लेटरल surface area भी बोलते हैं, और दूसरा होता है दोस्तों टोटल surface area, ठीक है जी। अब जो कर्व्ड surface area है, कर्व्ड surface area माना जाएगा किसी भी 3D figure की जो बाउंड्री वॉल्स हैं उन सब का एरिया, ठीक है जी। Total area of the surface except top and bottom, मतलब ऊपर वाले सरफेस और नीचे वाले सरफेस को छोड़ के बाकी जो बाउंड्री वॉल्स बचेंगी उससे बोला जाता है कर्व्ड surface area, ठीक है जी। एरिया ऑफ बाउंड्री वॉल्स, ठीक है जी, क्या बोलेंगे, area of boundary walls, curved surface area. और जो टोटल surface area है, टोटल surface area का मतलब उस 3D figure के अंदर जितने भी सरफेस हैं उन सब का एरिया। तो बेसिकली ये होता है कर्व्ड surface area में अगर हम टॉप और बॉटम को भी साथ में जोड़ दें तो वो बन जाएगा हमारे लिए टोटल surface area, ठीक है जी। इसमें curved surface area, boundary walls का एरिया आ गया और उसमें आप टॉप जोड़ दो और बॉटम जोड़ दो, वो बन जाएगा टोटल surface area. इसको समझने के लिए आप अगर प्रैक्टिकली जिस रूम में बैठे हो उस रूम की चारों दीवारों को देख लीजिए, ठीक है, जितनी भी उस रूम की दीवारें हैं, ठीक है जी, तो उन सभी दीवारों का एरिया प्लस करने पे आपको क्या मिलेगा, कर्व्ड surface area. और अगर उसमें आप छत का एरिया और फ्लोर का एरिया साथ में जोड़ दोगे तो वो बन जाएगा उसका टोटल सरफेस। तो ये तीन चीजें हैं मेनली इस चैप्टर के अंदर, volume, कर्व्ड surface area और टोटल surface एरिया। उम्मीद करता हूं कि मीनिंग इन तीनों का आपको क्लियर हो चुका है जी, ठीक है। अब नेक्स्ट थिंग है इनके फॉर्मूला, ये बनते कैसे हैं, क्या चीजें हैं, ठीक है जी। तो वो फॉर्मूला करने से पहले हमें ये समझना जरूरी है दोस्तों कि क्वेश्चन के अंदर हमें निकालना क्या है, ठीक है जी। volume की ज़रूरत है या कर्व्ड surface area की ज़रूरत है या फिर टोटल surface area की ज़रूरत है। अगर आपको ये चीज़ पहले पता चल जाती है तो आपको डायरेक्टली उसका फॉर्मूला इंप्लीमेंट करना होगा। तो उसको समझने की सबसे पहले आप कोशिश करेंगे कि आपको ज़रूरत किस चीज़ की है, ठीक है जी। अब जैसे volume है, volume के केस में हमें क्या देखना है, कैपेसिटी, ठीक है जी। मान लीजिए वो बोलता है क्वेश्चन के अंदर कि एक जग है जिसमें पानी भरा हुआ है, आपने वो पानी ग्लासेस में भरना है, ठीक है जी। अब आप पानी जग के अंदर है तो वो पानी क्या हुआ, उसकी कैपेसिटी होगी जग की, तो कैपेसिटी का मतलब क्या होता है जी, volume, ठीक है जी। तो आप जग के volume को कंपेयर करोगे किसके साथ, ग्लासेस के volume, क्योंकि वही पानी आप शिफ्ट कर रहे हो तो पानी का volume दोनों तरफ सेम रहेगा। तो एक तरफ आप ग्लासेस का volume रखोगे और दूसरी तरफ आप जग का volume रखोगे, ठीक है जी। इसी तरीके से अगर मान लीजिए आप अपने रूम की चारों दीवारों को पेंट करवाना चाहते हैं, ठीक है जी, सिर्फ मैं दीवारों की बात कर रहा हूँ, उसको पेंट करवाना चाहते हैं, तो आपको क्या कैलकुलेट करने की ज़रूरत है, उस केस में आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत है curved surface area of a room. कितना पेंट यूज होगा उसके लिए आपको दीवारों का एरिया पता होना चाहिए, और दीवारों का एरिया यानी बाउंड्री वॉल्स का एरिया, वो क्या होता है दोस्तों, कर्व्ड surface area, ठीक है जी। अगर आप दीवारों को भी पेंट करना चाहते हैं, छत को भी पेंट करना चाहते हैं और फ्लोरिंग भी लगवाना चाहते हैं अपने रूम में, तो आपका टोटल कितना खर्च आएगा, उसके लिए आपको पूरे रूम का एरिया चाहिए, मतलब सारे सरफेसेस का, तो उसमें आप टोटल surface area निकालोगे।
या फिर आप कोई गिफ्ट रैप है, गिफ्ट बॉक्स है, उसको रैप करना चाहते हो किसी कागज़ के साथ, तो कितना कागज़ यूज होगा उसके लिए भी आपको उसका टोटल surface area निकालना होगा, ठीक है जी। तो इस तरह की चीज़ें हैं जो हमें ढूंढनी होंगी, ठीक है, वो आप पहले पहचानेंगे, उसके बाद फॉर्मूला इंप्लीमेंट करेंगे। तो आइए अब बढ़ते हैं फॉर्मूला की तरफ, ठीक है जी। ब्रॉडली हम इनको तीन कैटेगरी, जो सबसे ज़्यादा हमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं <coughs> उसमें 6 to 7 figures सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो हमारा मेन फोकस पहले उन्हीं पे होना चाहिए, वो 6-7 फिगर्स को हम अच्छे से कर लें, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन उन्हीं में से आएगा, ठीक है जी। तो कैटेगरी वाइज मैं आपको समझाऊंगा। सबसे पहली जो कैटेगरी हम डिस्कस करेंगे उसमें हम डिस्कस करेंगे स्ट्रेट बाउंड्री वॉल वाली फिगर्स। कौन सी फिगर्स दोस्तों? स्ट्रेट बाउंड्री वॉल्स, जिनकी दीवारें बिल्कुल सीधी होती हैं। इसके अंदर 4 फिगर्स को हम कवर करते हैं, क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंडर और फोर्थ होता है हमारे पास इसके अंदर प्रिज्म, ठीक है जी। तो ये चार हमारी टोटल 7, मैंने आपको बोला कि 7 मेन फिगर्स हैं, उसमें से 4 तो इसी के अंदर हमारी कवर हो जाएंगी, क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंडर और प्रिज्म। तो इनके 3 बेसिक फॉर्मूला बनते हैं। जो volume है, किसी भी स्ट्रेट बाउंड्री वॉल वाली फिगर का अगर आपको volume निकालना तो आप क्या करेंगे, area of base into height. उस फिगर का बेस देखिए किस शेप का है, आप उस शेप का एरिया निकालिए, ठीक है जी, और उसको उसकी रूम की फिगर की हाइट के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, volume निकल आएगा। मान लीजिए वो स्क्वायर बेस है तो स्क्वायर का एरिया हमें पता ही है साइड स्क्वायर होता है, और उसको हाइट से मल्टीप्लाई करेंगे वो क्या बन जाएगा, volume बन जाएगा, ठीक है। दूसरा केस होता है कर्व surface area या लेटरल surface area. इसका जो बेसिक फॉर्मूला है वो क्या बनता है, perimeter of base into height. वही सेम चीज, बेस देखेंगे <coughs> बेस किस शेप में, उसका पेरीमीटर निकाल के उसको हाइट से क्या कर देंगे जी, मल्टीप्लाई कर देंगे, वो बन जाएगा हमारे लिए कर्व्ड surface area. और तीसरा केस होता है दोस्तों टोटल surface area का, सारे सरफेसेस जोड़ने हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, पहले कर्व्ड surface area निकाल लेंगे और उसमें टॉप का एरिया भी जोड़ देंगे और बॉटम का एरिया भी जोड़ देंगे, वो क्या बन जाएगा हमारे लिए टोटल surface area. तो ये तीन चीजें हमें याद रखनी है। volume के लिए हमें क्या याद रखना है, area of base into height. Curved surface area के लिए हमें क्या याद रखना है, perimeter of base into height. और टोटल surface area के लिए हमें क्या याद रखना है, curved surface area plus area of top and bottom. तो ये तीन चीजें हैं। आइए अब इनके बेसिस पे खुद फॉर्मूला डिराइव करते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले हम बात करेंगे क्यूब, ठीक है जी। अब क्यूब एक ऐसी 3 डायमेंशनल फिगर है जी जिसके 6 रेगुलर फेस होते हैं। रेगुलर फेस मतलब जिसकी सारी डायमेंशंस बराबर होती हैं। और ये 6 के 6 फेस किस शेप में होते हैं दोस्तों, स्क्वायर के शेप में होते हैं, ये हमें याद रखना है।
क्यूब के अंदर जितने भी फेस हैं वो स्क्वायर शेप में होते हैं, मतलब इसका बेस भी स्क्वायर शेप है, टॉप भी स्क्वायर शेप में, और जो बाउंड्री वॉल्स है वो भी स्क्वायर शेप के अंदर होती है, ठीक है जी। इसकी प्रॉपर्टी यही बनती है, इसकी सारी साइड्स इक्वल है, ठीक है जी। और साइड को हम किसके साथ डिनोट करते हैं, ए। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है जी, ये हमारा क्यूब बना हुआ है, ठीक है जी। तो इसके अंदर ये हमारी साइड्स हैं जी, ठीक है जी, तीनों ए ए ए, स्क्वायर बेस है जी इसके अंदर, ठीक है जी। तो अब फॉर्मूला हम खुद डिराइव करेंगे जी। सबसे पहले इसके अंदर आता है जी volume. volume का फॉर्मूला हमने दोस्तों पढ़ा था area of base into height, ठीक है जी। अब इसका जो बेस है वो स्क्वायर शेप का है, तो स्क्वायर शेप होने के कारण, ठीक है, जो इसका volume बनेगा, हाँ जी, volume एरिया। अब इसका जो बेस है वो स्क्वायर शेप है जी, तो स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड स्क्वायर, और हाइट भी इसकी क्या है, ए। तो हमारा volume क्या बन जाएगा, area of base into height, यानी कि ए क्यूब। ये हमारा volume का फॉर्मूला डिराइव हो गया जी। दूसरा केस होता हमारा दोस्तों कर्व्ड surface area, जिसके बारे में हमने पढ़ा था perimeter of base into height. अब पेरीमीटर ऑफ बेस, स्क्वायर का पेरीमीटर होता है 4a और हाइट कितनी है ए, तो फॉर्मूला क्या बन गया 4a square, ठीक है जी। तीसरा केस टोटल surface area का दोस्तों, टोटल surface area हमने क्या पढ़ा था, curved surface area plus top and bottom. अब कर्व्ड surface area हमने कितना निकाला, 4a square plus top, top में भी एक स्क्वायर है उसका एरिया ए स्क्वायर, बॉटम में भी एक स्क्वायर है उसका एरिया भी ए स्क्वायर, तो टोटल कितना बन गया हमारे पास 6a square, ठीक है जी। अब फोर्थ चीज, एक चीज इसके अंदर ये होती है दोस्तों बॉडी डायगोनल। बॉडी डायगोनल क्या है जी? बॉडी डायगोनल हम बोलते हैं longest rod that can be fit inside a box, ठीक है जी। एक बॉक्स के अंदर सबसे लंबी लेंथ वाली रॉड जो हम फिट कर सकते हैं उसे बोला जाता है बॉडी डायगोनल। अब अगर इसके अंदर आप समझेंगे तो ये जो होगी लेंथ, ये बॉडी डायगोनल है, इसकी लेंथ अगर हमें निकालनी है तो ये बनेगा a√3। अब ये जो डेरिवेशन बनी है दोस्तों a√3, ये पाइथागोरस थ्योरम से बनी है, ठीक है जी। आपको डेरिवेशन में इसकी जाने की ज़रूरत नहीं है, ये पाइथागोरस थ्योरम लगा के बनाई गई है, ठीक है जी। आपको सिर्फ इसको याद रखना है a√3। आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि उस सबसे लंबी रॉड की लेंथ क्या होगी जो एक बॉक्स के अंदर फिट कर सकते हैं, ठीक है जी। तो आपको डायरेक्ट इसका फॉर्मूला इंप्लीमेंट करना है which is a√3। तो ये हमारी फर्स्ट फिगर कवर होती है दोस्तों क्यूब, ठीक है जी। उम्मीद करता हूँ इसके चारों फॉर्मूला आपको क्लियर होंगे। अब सेकंड आती है इस कैटेगरी में क्यूबॉइड, ठीक है जी। अब क्यूबॉइड के बारे में समझते हैं।
क्यूबॉइड के बारे में समझेंगे। अब जो क्यूबॉइड है ये भी एक सॉलिड फिगर है जिसके 6 सरफेस हैं, 6 सरफेस, बट इसमें ये जो है प्रॉपर्टी कि इसके 6 के 6 मतलब के डायमेंशंस डिफरेंट है। इसके अंदर तीन अलग अलग डायमेंशंस होंगी, ठीक है जी। एक डायमेंशन है लेंथ, ये वाली डायमेंशन लंबाई, एक डायमेंशन है ब्रेड्थ, ये वाली, और एक डायमेंशन है हाइट। यानी इसका जो बेस है ये वाला, ये रेक्टेंगल की शेप में होता है। क्यूब का जो सारे सरफेस थे वो स्क्वायर की शेप में थे, इसमें जो सरफेस होते हैं दोस्तों वो रेक्टेंगल की शेप में होते हैं। तो इसके जितने भी फॉर्मूला हम डिराइव करेंगे वो किस बेसिस पे करेंगे, रेक्टेंगल के बेसिस। सबसे पहले हम volume की बात करते हैं। volume का हमने फॉर्मूला पढ़ा area of base into height. अब इसमें एरिया ऑफ बेस, बेस किस शेप का दोस्तों, रेक्टेंगल, तो L into B हो गया जी, और इंटू हाइट, तो ये हमारे पास फॉर्मूला बन गया L into B into H volume का, ठीक है जी। दूसरा केस आता दोस्तों कर्व्ड surface area का। कर्व्ड surface area के बारे में हमने पढ़ा था perimeter of base into height. अब पेरीमीटर ऑफ बेस, रेक्टेंगल का पेरीमीटर हमने पढ़ा हुआ, वो क्या होता है दोस्तों, 2 इंटू एल प्लस बी, और उसको हाइट से हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई, तो वो बन जाएगा हमारे पास कर्व्ड surface area. तो ये फॉर्मूला डिराइव हो गया 2LH plus BH, ठीक है। तीसरा केस टोटल surface area का बनता दोस्तों। अब वही चीज है जी, टोटल surface area क्या होता है, curved surface area plus top और बॉटम। अब टॉप पे भी एक रेक्टेंगल, बॉटम पे भी एक रेक्टेंगल, तो दोनों को प्लस कर देंगे। तो कर्व्ड surface area हमारे पास ये है 2LH plus BH, top में भी रेक्टेंगल है LB, bottom में भी एक रेक्टेंगल है LB, तो ये हमारे लिए बन गया दोस्तों 2LB। तो इसमें से हमने 2 कॉमन निकाल दिया सब में से, तो अंदर क्या बचा 2 into LB plus BH plus LH। तो ये हमारे पास टोटल surface area का फॉर्मूला बना जी, ठीक है। फोर्थ फॉर्मूला इसके अंदर भी आता है जी, बॉडी डायगोनल लॉन्गेस्ट रॉड, ठीक है जी। तो ये वाली लेंथ पूछ रहा है वो इस कॉर्नर से लेके इस कॉर्नर तक जो लेंथ आ रही है तो पूछा जा रहा है। तो इसका फॉर्मूला क्या बनता है, L square plus B square plus H square का अंडर रूट, ठीक है जी। Same formula same Pythagoras theorem के बेसिस पे ही इसको डिराइव किया गया, L square plus B square plus H square का अंडर रूट। तो ये चार फॉर्मूला बनते हैं क्यूबॉइड के अंदर। नेक्स्ट फिगर आती है दोस्तों अब हमारे पास सिलेंडर, ठीक है जी। अब सिलेंडर भी इसी कैटेगरी में तीसरा बनता है जी हमारे लिए। तो सिलेंडर के बारे में पढ़ते हैं, सिलेंडर क्या बोलता है जी। अब इस सिलेंडर के अंदर जो बेस है दोस्तों वो किस शेप में है, सर्कल की शेप में। आप देख सकते हो ये सर्कुलर बेस बना हुआ है, और जो टॉप है वो भी किस शेप में है, सर्कल की शेप में है। दोनों चीजें सर्कल की शेप में। और ये जो है बीच में ये क्या है, इसकी हाइट है, ठीक है। और ये जो है वो क्या है दोस्तों, रेडियस हो गया, ठीक है। अब इसके जो फॉर्मूला है वो सर्कल के अकॉर्डिंग डिराइव किए जाएंगे, ठीक है। Volume area of base into height, base circle है तो उसका एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, और हाइट से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे क्या बन जाएगा, pi r square h, volume बन गया जी। सेकंड कर्व्ड surface area, हमने पढ़ा था perimeter of base into height. अब बेस का पेरीमीटर यानी सरकमफ्रेंस, वो क्या होता है दोस्तों, 2 पाई आर, उसको हाइट से मल्टीप्लाई करने के क्या बन जाएगा, 2 पाई आर एच, ठीक है जी। तीसरा केस है टोटल surface area का दोस्तों, total surface area curved surface area plus top and bottom. अब कर्व्ड surface area क्या है दोस्तों, 2 पाई आर एच। अब इसमें टॉप और बॉटम जोड़ना, टॉप पे भी एक सर्कल, बॉटम पे भी एक सर्कल, यानी pi r square and pi r square, 2 pi r square जुड़ गया जी इसके अंदर, और 2 पाई आर हमने इसमें से कॉमन निकाला, बचा गया 2 pi r into h plus r। तो ये तीनों फॉर्मूला डिराइव हो जाएंगे cylinder के। Volume area of base into height मतलब pi r square h, curved surface area perimeter of base into height यानी 2 पाई आर एच, और टोटल surface area यानी कि curved surface area 2 pi r h plus 2 pi r square, उसमें से 2 पाई are common निकाल के इंटू एच प्लस, तो ये बन गया हमारे पास सिलेंडर। अब इसी कैटेगरी में हमारा फोर्थ आता है दोस्तों प्रिज्म, ठीक है जी। अब प्रिज्म के बारे में आप ध्यान रखेंगे, प्रिज्म कई टाइप का होता है दोस्तों, हमें किसी भी टाइप का प्रिज्म पूछा जाता है। प्रिज्म के अंदर जनरली कोई स्टैंडर्ड फार्मूला नहीं होता। प्रिज्म के अंदर तीन जो फार्मूला है, volume, कर्व्ड surface area और टोटल surface area, वो तीनों ही बेसिक फार्मूला है, area of base into height, perimeter of base into height और curved surface area plus area of top and bottom. अब स्टैंडर्ड फार्मूला इसलिए नहीं है क्योंकि प्रिज्म कई तरह का पूछा जाता है। अब ये जो मैंने डायग्राम बनाई है, ये जो प्रिज्म है ये ट्रायंगुलर बेस का प्रिज्म है जी, ट्रायंगुलर बेस, ठीक है जी। इसका बेस किस शेप में है, ट्रायंगल के, आप देख सकते हो ये बेस है इसका ट्रायंगल की शेप में, ठीक है जी। ये इसकी हाइट है और जो टॉप है वो भी इसमें कौन सी शेप में है दोस्तों, ट्रायंगल की शेप, ठीक है जी। तो अगर ट्रायंगुलर बेस हुआ तो हम फॉर्मूला डिराइव करेंगे ट्रायंगल के अकॉर्डिंग। एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाल के उसको हाइट से मल्टीप्लाई करेंगे तो volume आ जाएगा। Perimeter of base, perimeter of triangle निकाल के उसको हाइट से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो कर्व surface area आ जाएगा, और टोटल के लिए कर्व निकाल के टॉप और बॉटम का, ठीक है जी। हो सकता है ये स्क्वायर बेस पे पूछा जाए, या हो सकता है इसका बेस रेक्टेंगल शेप में हो, हो सकता है इसका बेस हेक्सागन की शेप में हो, या हो सकता है इसका बेस एक ट्रेपीजियम की शेप में हो। तो बेस पे डिपेंड करता है सारा कुछ, ये सारे केस पॉसिबल हैं। तो हमें ये सारी फिगर्स हमने 2D figure में वीडियोस में कवर की हैं। ट्रायंगल का एरिया निकालना, स्क्वायर का, रेक्टेंगल का, हेक्सागन का, ट्रेपीजियम का। जिसने वो वीडियो नहीं देखी वो पहले ज़रूर देखे और आपको अच्छे से सारे फॉर्मूला इसके समझ आएंगे। ठीक है जी, तो हमें इसके सिर्फ बेसिक फॉर्मूला को याद रखना है। क्वेश्चन के अंदर देखा जाएगा कि बेस किस शेप का, उसके अकॉर्डिंग इसका फॉर्मूला डिराइव किया जाए। तो ये हमारा फोर्थ केस, फोर्थ टाइप बनती है पहली कैटेगरी में। तो चार चीजें हमने इसके अंदर कवर की, क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंडर और प्रिज्म। आइए दोस्तों सेकंड कैटेगरी की तरफ चलते हैं। <coughs> बेसिक ऑफ फिगर्स हैविंग, यहाँ पे स्ट्रेट नहीं है दोस्तों, यहाँ पे है स्लांटिंग बाउंड्री वॉल। ठीक है जी, ऐसी फिगर्स जिसकी बाउंड्री वॉल सीधी नहीं होगी, स्लांट शेप में होगी, टेढ़ी होगी। इसके अंदर हम दो फिगर्स कवर करते हैं, एक हम कवर करते हैं इसके अंदर कोन और दूसरा हम इसके अंदर कवर करते हैं पिरामिड। कोन और पिरामिड को कवर करते हैं जी। तो ये हमें ध्यान में रखना, कोन और पिरामिड। इसके तीन बेसिक फॉर्मूला बनते हैं जी। पहले तो volume, volume बनता 1/3 into area of base into height. आपको याद होगा जो पिछली कैटेगरी थी उसमें volume था area of base into height, तो इसमें भी area of base into height तो है, बस उसका 1/3 करना है। ठीक है जी, तो volume बन जाएगा। कर्व surface area के लिए हमें क्या करना है, 1/2 into perimeter of base into slant height. अब यहाँ पे हमें ध्यान रखना दोस्तों, कर्व्ड surface area में यहाँ पे स्लांट हाइट यूज की जाएगी, ना कि हाइट, क्योंकि इसका जो सरफेस है वो स्लांटिंग शेप में टेढ़ा है। ठीक है जी, तो स्लांट हाइट का ध्यान रखना है। और टोटल surface area में क्या आएगा, curved surface area plus area of bottom. इसमें टॉप नहीं होता दोस्तों, ये हमें ध्यान रखना है। इसमें सिर्फ क्या होता है, बॉटम, क्योंकि ऊपर ये बिल्कुल एक पॉइंट पे जाके मीट करती हैं, इसलिए टॉप नहीं होगा, सिर्फ बॉटम बॉटम होगा। तो कर्व्ड surface area निकाल के हम उसमें बॉटम का एरिया ऐड कर देंगे। तो तीन फॉर्मूला हमें याद रखने हैं बेसिक। पहला volume, volume होता है 1/3 into area of base into height. Second है curved surface area which is half into perimeter of base into slant height. और तीसरा है total surface area which is curved surface area plus area of bottom. तो आइए अब इसके बेस पे फॉर्मूला को डिराइव करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कोन की। कोन, अब कोन जो है देखिए दोस्तों, इसका बेस किस शेप के अंदर है जी, सर्कल बेस, सर्कुलर बेस। इस शेप में है जी बेस, सर्कुलर शेप। ठीक है, ये इसकी हाइट है जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आ रही है। ये बेस का क्या होगा दोस्तों, रेडियस हो गया। और ये है जी इसकी स्लांट हाइट। ये क्या है दोस्तों, स्लांट हाइट। ठीक है जी, अब हमें ध्यान रखना है कि हमें स्लांट हाइट को यूज करना था किसके अंदर, कर्व्ड सरफेस। तो देखते हैं जी, सबसे पहले volume. volume का फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा था, 1/3 into area of base into height. ठीक है जी, तो 1/3 Area of base क्या है जी, पाई are square, circle है, इंटू हाइट। तो फॉर्मूला क्या बन गया, 1/3 पाई are square H. ठीक है जी। दूसरा फॉर्मूला हमने पढ़ा था curved surface area. Curved surface area के बारे में हमने पढ़ा था half into perimeter of base. Perimeter of base क्या होता है, 2 पाई are. Base circle है तो उसका पेरीमीटर यानी circumference into slant height L. तो 2 के साथ 2 कैंसिल हो जाएगा, फॉर्मूला क्या डिराइव हो जाएगा दोस्तों, पाई आर एल। ठीक है जी। तीसरा केस दोस्तों इसमें क्या बनता है, टोटल surface area का। अब टोटल surface area हमने क्या पढ़ा था, कर्व्ड surface area यानी pi r L plus area of bottom. Bottom किस शेप के अंदर है, सर्कल, तो सर्कल का एरिया पाई are square, इसमें से पाई आर कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा, pi r into L plus r. ठीक है। और फोर्थ केस है दोस्तों, अब इसमें स्लांट हाइट भी हमें निकालनी पड़ सकती है। तो आप डायग्राम को ध्यान से देख सकते हैं, स्लांट हाइट ये है, ये एक राइट एंगल ट्राइंगल बना हुआ बीच में, ये राइट एंगल ट्राइंगल दिख रहा है आपको, ठीक है जी। अब राइट एंगल ट्राइंगल में स्लांट हाइट हमारे लिए क्या है दोस्तों, हाइपोटेन्यूज है, ठीक है जी। ये जो रेडियस है नीचे ये बेस हो जाएगा और हाइट हमारे लिए परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम यूज करके स्लांट हाइट निकाल सकते हैं। तो उसका फॉर्मूला क्या बनता है, r square plus h square का अंडर रूट। तो ये चार फॉर्मूला बनते हैं कोन के अंदर, बेसिक याद रखिए, बाकी फॉर्मूला खुद डिराइव हो जाएगा। उसके बाद अगला आता है इसके अंदर इसी कैटेगरी में पिरामिड, ठीक है जी। तो पिरामिड के बारे में देखते हैं जी, पिरामिड क्या कहता है। अब पिरामिड में भी हमें दोस्तों एक चीज ध्यान रखनी है, इसका भी कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला नहीं होता। जो हमने तीन बेसिक फॉर्मूला इस कैटेगरी के किए हैं वही इसमें इंप्लीमेंट हो गए। volume के लिए 1/3 into area of base into height, curved surface area के लिए 1/2 into perimeter of base into slant height, और टोटल surface area के लिए curved surface area plus area of bottom. ये तीन इंप्लीमेंट किए जाएंगे। अब इसका भी यही एक रीजन है जो हमने पहले प्रिज्म के केस में भी किया कि बेस पे डिपेंड करेगा, ठीक है जी। हो सकता है स्क्वायर बेस गिवन हो, ठीक है जी, हो सकता है ट्रायंगुलर बेस गिवन हो, हो सकता है हेक्सागोनल बेस गिवन हो, ठीक है जी। तो डिपेंड करेगा बेस किस शेप में, तो उसी फिगर का हम एरिया या पेरीमीटर निकाल के हाइट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे एरिया पेरीमीटर को, तो हमें कर्व्ड surface area भी मिल सकता है, वहां से हमें volume भी मिल सकती है और टोटल सरफेस। तो ध्यान में हमें यही रखना है, तीन बेसिक फॉर्मूला इसमें हम याद रखेंगे। volume के लिए 1/3 into area of base into height, curved surface area के लिए 1/2 into perimeter of base into slant height, और टोटल surface area के लिए curved surface area plus area of bottom हम याद रखें। तो ये हमारी सेकंड कैटेगरी कंप्लीट होती है दोस्तों।
अब तक हम 6 फिगर्स कंप्लीट कर चुके हैं, हमारे पास 7 मेन फिगर्स हैं, उसमें से 6 कंप्लीट कर चुके हैं। और आप देख सकते हैं कि इसमें सिर्फ 6 ही फॉर्मूला आपको याद रखने हैं, बाकी सारे के सारे फॉर्मूला आप खुद बना सकते हैं। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ सारा ध्यान आप उसी बेसिक फॉर्मूला पे रखिए, आपको बाकी फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको ऑटोमेटिकली वो याद हो जाए। ठीक है जी, आइए नेक्स्ट जो हमारी इंपॉर्टेंट फिगर है वो है स्फीयर। इसे हम कवर करते हैं जी, स्फीयर बॉल। ठीक है जी, बॉल शेप। तो इसको पहले हम कवर करते हैं जी। क्या आप इसके अंदर ये फॉर्मूला आपको दोस्तों एज it is याद करने पड़ेंगे स्फीयर के। ठीक है जी, स्फीयर बॉल शेप है जी, तो इसका टॉप बॉटम साइड सब तरफ से एक ही शेप होती है। तो इसके अंदर दो ही फॉर्मूला बनते हैं, एक volume का और दूसरा surface area, जिसमें कर्व्ड और टोटल दोनों सेम ही होते हैं। इसमें इसको बोला जाता है सिंपली surface area. ठीक है जी, तो volume का इसमें हमें फॉर्मूला याद रखना है 4/3 पाई are cube, और surface area का हमें याद रखना है 4 pi r square as it is. और इस केस में हमें एक चीज और याद रखनी है, स्फीयर के केस में जो डायमीटर है दोस्तों वो बराबर है हाइट के, diameter is height of sphere. ठीक है जी, ये हमें याद रखना है। दो ही फॉर्मूला है, volume का 4/3 पाई are cube और surface area का 4 पाई are square. और इसी के बेस पे एक होता है दोस्तों हेमिस्फीयर। ठीक है जी, जब हम बॉल को सेंटर में से काट देंगे तो वो क्या शेप ले लेगा, हेमिस्फीयर की शेप ले लेगा। तो हमें हेमिस्फीयर का निकालना है जी। अब इसके अंदर जब हम उसको बीच में काटते हैं उसका एक नया सरफेस क्रिएट हो जाता है, जिसके कारण कर्व्ड और टोटल अलग हो जाएंगे। तो volume अगर पहले हम डिस्कस करें 2/3 पाई are cube, जो पूरे स्फीयर का volume था that was 4/3 pi r cube, तो उसका हाफ करने पे हमें क्या मिलेगा, 2/3 पाई are cube. दूसरा इसके अंदर अब कर्व्ड surface area, जो पूरे स्फीयर का surface area था उसका हाफ कर दीजिए, 4 पाई are square था, उसका हाफ करने पे इसका कर्व्ड surface area बन जाएगा 2 पाई are square. अब इसमें एक तीसरा सरफेस क्रिएट हुआ, ठीक है जी, एक और नया सरफेस क्रिएट हुआ, टोटल surface area. वो क्या है जी, ये टॉप वाला, ये वाला जो सरफेस बन गया, ये सर्कल शेप का एक सरफेस क्रिएट हो गया। तो जो इसका कर्व्ड surface area था 2 पाई are square, उसमें टॉप एक सर्कल है तो वो ऐड कर देंगे पाई are square, तो कितना बन जाएगा 3 पाई are square. तो तीन फार्मूला, volume का बनता है 2/3 pi r cube, curved surface area का बनता है 2 पाई are square और टोटल का बनता है 3 पाई are square. तो ये 7 इंपॉर्टेंट फिगर्स हैं सबसे ज्यादा जो पूछी जाती हैं, तो आप पहले इन 7 पे फोकस करिए, ये इसी में से 99% ऑफ the time question पूछा जाता है जी। और एक होता है दोस्तों हमारे पास फ्रस्टम ऑफ अ cone, ठीक है जी, इसको आप याद करना पड़ेगा आपको एज it is. अगर आपको मुश्किल लगता है तो आप रिस्क ले सकते हो इसको छोड़ने का, ठीक है जी। इसके भी तीन फार्मूला, फ्रस्टम ऑफ कोन है क्या, सबसे पहले जब हम किसी कोन को बीच में से काट देंगे, ये मान लो ये कोन है, इसमें से हमने पैरेलल टू the base इसका कट कर दिया, तो ये हमारे पास क्या बन गया, फ्रस्टम ऑफ अ कोन, ठीक है, जिसके कारण इसका एक टॉप पे सरफेस सर्कल क्रिएट हो गया जिसका रेडियस स्मॉल are है, एक बॉटम पे सर्कल है जिसका रेडियस कैपिटल आर है। ये हमारे पास हाइट ऑफ फ्रस्टम है, ठीक है जी, और ये हमारे पास स्लांट हाइट ऑफ फ्रस्टम है, ठीक है जी। इसके फॉर्मूला आपको एज it is याद करने पड़ेंगे। volume का फॉर्मूला होता है 1/3 pi h into r square plus r r into r square. Curved surface area या लेटरल surface area के लिए फॉर्मूला है pi into r plus r l, और टोटल surface area के लिए फॉर्मूला है pi into r plus r l plus r square plus r square. ये आपको एज it is याद करने पड़ेंगे इसके फॉर्मूला। अगर मुश्किल लगे तो आप रिस्क ले सकते हैं इसको छोड़ने। हाँ जी, तो ये था दोस्तों 3D figures के सारे फॉर्मूला की एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करता हूं आपको ये सारे समझ में आ चुके होंगे। कैटेगरी वाइज बना के आप इसको बेसिक फॉर्मूला से याद करिए तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। बट हाँ, इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि आपको 2D figures के फॉर्मूला आने चाहिए, तो वो वीडियोस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगी इससे पहले, तो उन वीडियोस को ज़रूर देखें, पहले 2D figures के फॉर्मूला करें, फिर आप इस 3D figures के फॉर्मूला को ट्राई कीजिए। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी, समझ में आया होगा। अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो हमें कमेंट सेक्शन के थ्रू अपना फीडबैक ज़रूर दें। ऐसी और भी वीडियोस मैं दोस्तों लेके आऊंगा और भी चैप्टर्स को लेके, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपकी आने वाली वीडियोस मिस ना हो। मिलूंगा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।